आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। हाँ जी, छह Circular आए हैं GST के अंदर। ये छह Circular क्या बात करते हैं इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो पहले तो मैं आपको हाईलाइट बता दूं कौन-कौन से Circular है। Circular No. 183 है जो बात करता है कि अगर आपके टू ए और थ्री बी में कुछ डिफरेंसेज है आईटीसी में तो उसका सॉल्यूशन क्या होगा, उसके लिए Circular निकाला है। Circular No. 184 है सेक्शन 12 सब सेक्शन 8 आईजीएसटी का, कि उसमें आईटीसी कैसे मिलेगा कैसे नहीं मिलेगा, उसको लेकर Circular निकाला है। Circular No. 185 बात करता है कि सेक्शन 75(2 के अंदर अगर कोई केस सेक्शन 74 से 73 में आता है तो उस केस में क्या करेंगे। Circular No. 186 इन्होंने क्लैरिफिकेशन दी है ई इनवॉइसिंग के ऊपर, नो क्लेम बोनस के ऊपर। Circular No. 187 ये बात करते हैं आईबीसी के अंदर जो GST के ड्यूज है उनका क्या होगा। इसके अलावा Circular No. 188 ये बात करता है अनरजिस्टर्ड पर्सन रिफंड कैसे क्लेम कर सकता है। तो ये छह Circular आए हैं। ये छह के छह Circular इस वीडियो में डिस्कस करना पूरा पॉसिबल नहीं होगा, तो इसलिए यहाँ पर हम पहले Circular No. 183 पूरा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। और छह के छह Circular हमारी जो जनवरी की मैगजीन है हम उसके अंदर ज़रूर देंगे। तो अगर आपने अभी तक मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप इस नंबर पे बात करके व्हाट्सअप करके मैगजीन का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए और सैंपल कॉपी भी ले सकते हैं, क्योंकि ये सही समय है मैगजीन लेने के लिए, क्योंकि डिस्काउंट चल रहा है, Circular है, नोटिफिकेशन है, काउंसिल मीटिंग है और फिर बजट है, तो आप अभी मैगजीन ले सकते हैं। बात करते हैं इन छः Circular की। तो छः सर्कुलर्स में क्या-क्या चीज़ें आई हैं, आपके पास इनकी कॉपी ज़रूर होगी, अगर नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इन छः के छः Circular की कॉपी ले सकते हैं। 27 दिसंबर को ये Circular आया। इन्होंने बात करी कि भाई जो हमारा आईटीसी है जो कि हमने थ्री बी में क्लेम कर लिया और जो हमारे टू ए में आ रहा है, अगर इसके बीच में डिफरेंस है तो बहुत सारे डिस्प्यूट्स हैं, तो इन्हें कैसे सॉल्यूशन किया जाए। इन्होंने 2 साल के लिए सॉल्यूशन दिया, एक 17-18 के लिए दिया और एक 18-19 के लिए, और इन्होंने उन केसेस के लिए सॉल्यूशन दिया जो केसेस अभी पेंडिंग है, जिन केसेस का निपटारा हो गया इनके लिए कोई सॉल्यूशन उन्होंने नहीं दिया। इन्होंने क्या बोला इस Circular में कि भाई जो केसेस पेंडिंग है हम उन्हीं की बात करेंगे। ये Circular जो बेस है मेरे हिसाब से महाराष्ट्र में एक इंटरनल Circular आया था उसके बेसिस पर बेस है। तो इन्होंने यहाँ पर कई सारे केस बनाए कि किस किस केस में क्या होगा। पहला केस तो इन्होंने बोला कि भाई अगर सप्लायर ने अपना G S T R one file ही नहीं किया, सिर्फ उसने थ्री बी फाइल करके छोड़ दिया, G S T R one file नहीं किया तो क्या होगा। तो इन्होंने एक नीचे पैरा 4 दिया है, उसके हिसाब से ट्रीटमेंट होगा।
दूसरा केस बनाया इन्होंने कि भाई G S T R one file तो किया लेकिन आपका जो बिल था, रिसिपिएंट का जो बिल था वो एंटर नहीं किया, तो उसमें भी पैरा फोर एप्लीकेबल होगा। इसके बाद इन्होंने तीसरी कंडीशन बोली कि भाई बी टू बी की जगह बी टू सी में डाल दिया, तो फिर क्या होगा? फिर भी इन्होंने बोला कि पैरा फोर ही इसका सॉल्यूशन देगा। चौथा केस क्या बनाया कि भाई अगर इन्होंने रामलाल के अंदर डालना था लेकिन श्यामलाल के अंदर डाल दिया, सप्लायर से मैंने परचेज करा KAPIL JAIN ने, लेकिन डाल दी राजीव जैन में, तो अगर ऐसा कुछ किया तो इन्होंने कहा पहली बात तो पैरा फोर करेंगे ही करेंगे, और यहाँ पर ऑफिसर को एक जिम्मेदारी दे दी कि ऑफिसर क्या करेगा। ऑफिसर को क्या बोला, in addition the proper officer of the actual recipient, कि जो प्रॉपर ऑफिसर होगा एक्चुअल रिसिपिएंट का जिसका वो आईटीसी था, वो इंटीमेट करेगा कंसर्न जुरिडिक्शनल टैक्स अथॉरिटी को of the registered person who GSTN has been mention wrongly. मतलब कि अगर मेरी जुरिडिक्शन का जो ऑफिसर है वो जिसे गलत लोगों को आईटीसी पहुंच गया, उसके जुरिडिक्शन ऑफिसर को, कंसर्न ऑफिसर को इंटीमेट करेगा और कहेगा कि भाई चेक करो कि उस व्यक्ति ने तो आईटीसी नहीं ले लिया, क्योंकि उसके तो टू ए में आ रहा होगा ना गलत आदमी के, तो कह रहे हैं कि उसे चेक करो कि क्या उसने आईटीसी तो नहीं ले लिया, अगर उसने आईटीसी ले लिया है तो आप उस पर एक्शन लो। ठीक है, ये चीज़ इन्होंने एडिशनली बोली है, ये हमें नहीं करनी, ये किसे करनी है, हमारे जुरिडिक्शनल ऑफिसर को करनी है। हम तो बस उसे बता देंगे कि भैया हमारे सप्लायर ने हमारे में ना डालकर दूसरे के में डाल दिया। अब इसके बाद इन्होंने क्या बोला, इन्होंने जो इंपॉर्टेंट बोला, जो सर्कुल, ये पैरा नंबर फोर है कि इस पैरा के हिसाब से आपको आईटीसी मिलेगा। इन्होंने बोला the proper officer first seek the detail for the registered person. पहले तो वो रजिस्टर्ड पर्सन से सारी डिटेल मंगवा लेगा, सारे इनवॉइसेस मंगवा लेगा। कौन से इनवॉइसेस, जिसका आईटीसी थ्री बी में क्लेम करा है और टू ए में नहीं आ रहा। He shall then ascertain fulfilment of condition. अब उसके बाद वो कंडीशन चेक करेगा। पहली कंडीशन क्या चेक करेगा कि भाई उसके पास इनवॉइस है या नहीं है। इनवॉइस तो हो गई, अगर आपके पास इनवॉइस नहीं है तो अपने सप्लायर से कॉपी ले लेना। इसके बाद वो इंश्योर करेगा कि भाई आपने गुड्स और सर्विस रिसीव करे हैं या नहीं करे। ठीक है, तो उसके लिए अगर आपके पास बिल्टी वगैरह की कॉपी है तो वो लगा देना। इसके बाद वो ये चेक करेगा कि क्या आपने उसकी पेमेंट कर दी या नहीं करी। अगर आपने पेमेंट नहीं करी होगी तो शायद आपको आईटीसी ना मिले, क्योंकि एक सौ अस्सी दिन की कंडीशंस ये यहाँ पर फुलफिल करा लेंगे। तो वो, वो आपसे पार्टी का लेजर मांग सकता है कि भाई आपने एक सौ अस्सी दिन की पेमेंट कर दी या नहीं कर दी, हम दिखा देंगे हाँ जी हमने कर दी। इसके बाद वो चेक करेगा ऐसा तो कोई आईटीसी नहीं है जो सेक्शन सत्रह में ब्लॉक हो, ऐसा तो कोई आईटीसी नहीं है जो सेक्शन अट्ठारह में रिवर्सल करना हो। अगर ऐसा कुछ सत्रह अट्ठारह में रिवर्सल बनता है तो वो ये चेक कर लेगा कि रिवर्सल हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, इसके अलावा एक जो मोटी मोटी कंडीशन होती है जो सबसे ज़्यादा परेशान करती है वो होती है सोलह टू सी की कंडीशन।
सोलह टू सी की कंडीशन क्या कहती है कि भाई मेरे सप्लायर ने टैक्स पे करा या नहीं करा, ये कैसे पता लगेगा। तो इसकी जो जिम्मेदारी है इन्होंने सीए के ऊपर डाल दी, सीए के ऊपर डाल दी और सीएमए के ऊपर डाल दी। उन्होंने क्या बोला, अगर आपने थ्री बी में आईटीसी क्लेम करा दस लाख का और आपके टू ए में आईटीसी आ रहा है चार लाख का, तो यहाँ पर डिफरेंस कितना है जी, डिफरेंस है यहाँ पर पाँच लाख से ज़्यादा का। तो यहाँ पर कहते हैं कि अगर आपके टू ए और थ्री बी में पाँच लाख रुपए से ज़्यादा का डिफरेंस है पूरे साल का, यहाँ पर बात किसकी हो रही है, पूरे फाइनेंशियल ईयर की, अगर एक फाइनेंशियल ईयर में पाँच लाख रुपए का डिफरेंस है तो भैया सीए और सीएमए से एक सर्टिफिकेट लेकर आ जाओ। और उस सर्टिफिकेट पे ऐसा नहीं कि किसी की स्टैंप बनाई और डाल दिया, यूडिन नंबर जनरेट होना चाहिए। तो सीए अब सर्टिफाई करके देगा कि भाई नहीं इसका आईटीसी जेन्युइन है। अब सीए कैसे सर्टिफाई करेगा, इस बात को समझो। और पाँच लाख रुपए से कम होगा तो क्या होगा, तो इन्होंने कहा अगर ये डिफरेंस पाँच लाख से कम है तो ये वाला जो सर्टिफिकेट हम सीए से ले रहे थे, सीए से मत लेकर आना, क्योंकि हो सकता है सीए फीस ले इस सर्टिफिकेट की। आप क्या करना, अपने सप्लायर से ले आओ, आप अपने सप्लायर से ले आओ। तो अगर आपका डिफरेंस लेट सपोज दो लाख रुपए का है और उसमें चार ऐसे सप्लायर हैं, ठीक है ना, एक पचास हज़ार का, एक सत्तर हज़ार का, जिसके बिल टू ए में नहीं आ रहे, तो आपको अपने सप्लायर से एक सर्टिफिकेट ले लेना है। उस सर्टिफिकेट में क्या लिखवाना है कि भाई सर्टिफिकेट में सप्लायर ये लिखेगा कि ये वाले जो बिल है, ठीक है, मैंने ही इशू करे हैं, ठीक है, मैंने ही गलती करके जो ऊपर वाली गलती थी बी टू सी में डाल दिया, गलत जी एस टी एन पे डाल दिया, कुछ भी जो गलती थी उस गलती की वजह से सामने वाले के, ठीक है ना, टू ए में नहीं आ रहे और इनके ऊपर मैं टैक्स पे कर चुका हूं। अगर ये सर्टिफिकेट आप उन्हें प्रोड्यूस करा देते हो तो आपको आईटीसी मिल जाएगा। तो अब सीए कैसे सर्टिफिकेट देगा? सीए भी भाई उसके सप्लायर से पहले सर्टिफिकेट ले ले, अगर पाँच लाख से ऊपर अमाउंट है, फिर उन चीज़ों को चेक कर ले कि अगर जस्टिफाई है तो, फिर उसके बाद सीए सर्टिफाई बना दे। इसके अलावा जो इन्होंने 4.2 में जो बात लिखी है वो मुझे थोड़ी सी गलत लग रही है। 4.2 में इन्होंने क्या बात लिखी है आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताना। ये यहाँ पर नीचे लाइन में लिखते हैं कि अगर मेरे सप्लायर ने G S T R one time से जमा नहीं करा, मेरे सप्लायर ने G S T R one time से जमा नहीं करा मार्च 19 तक, 17-18 की बात हो रही है, तो तब आपको आईटीसी नहीं मिलेगा। अरे क्या बात हो गई, अभी ऊपर वाले केसेस में आपने क्या लिखा है, खुद ही लिख कर दिया है कि अगर सप्लायर ने G S T R one file नहीं करा तब भी आपको आईटीसी मिलेगा, ठीक है ना। तो नीचे आप यहाँ पर ये क्या लिख रहे हो कि भाई अगर ये 16/4 की कंडीशन यहाँ पर क्यों लगा रहे हो, क्योंकि जो 16/4 की कंडीशन होती है वो रिसिपिएंट के लिए होती है, वो सप्लायर के लिए नहीं होती, एज पर माई व्यू, ठीक है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि ये जो लास्ट लाइन है वो आपको डाइजेस्ट हुई या नहीं हुई। हालांकि जो हमारी मैगजीन आ रही है जनवरी में, हम उसमें इसका डिटेल एनालिसिस करके आपको देंगे। अगर मैगजीन सब्सक्राइब नहीं कराई है तो करा लेना, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने क्या बोला है सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस के लिए कि भाई ये ना हमने ना आपको बोनाफाइड एरर की वजह से ये चीज़ें दे रहे हैं। अगर किसी के केस में कुछ बोकस आईटीसी या कुछ है तो ऑफिसर अपने हिसाब से जजमेंट ले सकता है, लेकिन इसे कुछ भी interpretation of provision of law ना समझे, क्योंकि लॉ में तो ऐसा कुछ लिखा हुआ है ही नहीं। ये तो Circular निकाला इन्होंने डिस्प्यूट ठीक करने के लिए, और लास्ट में जो बात इन्होंने लिख दी कि भाई ये जो है जिनकी प्रोसीडिंग कंप्लीट हो चुकी है सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस की, उसके लिए ये नहीं है। जिनकी पेंडिंग चल रही है उनके लिए है, चाहे वो अपील में चल रही है, चाहे एडजुडिकेशन में चल रही है, जहां पर भी चल रही है उसके लिए ये है। तो आशा करता हूँ ये Circular आपको समझ आ गया होगा। अगर आप इसी तरीके से बाकी के छः Circular भी समझना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। और ये छः के छः Circular और जो दो नोटिफिकेशंस आई हैं जिसमें रूल्स चेंजेज हुए हैं, सारे के सारे हम इस मैगजीन में देने वाले हैं। तो इसे सब्सक्राइब कर लो, अभी डिस्काउंट चल रहा है, बाद में ना कहना कि डिस्काउंट ख़त्म हो गया हमें बताया नहीं। तो इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करके इसकी डिटेल ले लें। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें बताएं कैसी लगी। और एक लाख पिछहत्तर हज़ार सब्सक्राइबर कराने के लिए आप सब लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.